द्वैत एक आवश्यक विषय है। वाणीपीडिया से जब तक कोई व्यक्ति एक व्यक्ति को मित्र और दूसरे को शत्रु मानकर द्वैत के दर्शन का पालन करता है, तब तक उसे माया के चंगुल में समझा जाना चाहिए। मायावादी दार्शनिक जो सोचता है कि सभी जीव भगवान हैं और इसलिए एक हैं, वह भी गलत है। ईश्वर के तुल्य कोई नहीं है। नौकर मालिक के बराबर नहीं हो सकता। वैष्णव दर्शन के अनुसार स्वामी एक है और सेवक भी एक है, लेकिन स्वामी और सेवक के बीच का अंतर मुक्त अवस्था में भी जारी रहना चाहिए। बद्ध अवस्था में हम सोचते हैं कि कुछ जीव हमारे मित्र हैं जबकि अन्य शत्रु हैं, और इस प्रकार हम द्वंद्व में हैं। इसलिए हमें अपनी बुद्धि को इस समझ तक बढ़ाना चाहिए कि हम सभी भगवान के अंश हैं। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स द्वंद्व श्रेणी में देखा जाता है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित दस उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण आध्यात्मिक उन्नति के लिए एक उम्मीदवार को अहिंसक होना चाहिए, महान आचार्यों के नक्शे कदम पर चलना चाहिए, भगवान की लीलाओं के अमृत को हमेशा याद रखना चाहिए, भौतिक इच्छा के बिना नियामक सिद्धांतों का पालन करना चाहिए और नियामक सिद्धांतों का पालन करते हुए दूसरों की निंदा न करें। एक भक्त को बहुत ही सरल जीवन जीना चाहिए और विरोधी तत्वों के द्वंद्व से परेशान नहीं होना चाहिए। उन्हें इन्हें बर्दाश्त करना सीखना चाहिए। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो दो चौबीस। एक भक्त जीवन की सभी स्थितियों में तटस्थ रहता है, चाहे वह स्वर्ग में हो या नरक में, चाहे वह भौतिक संसार से मुक्त हो या इसके द्वारा बाध्य हो, और चाहे उसे सुख प्राप्त हुआ हो या कष्ट सहना पड़ा हो। ये सभी बाह्य ऊर्जा द्वारा निर्मित द्वंद्व मात्र हैं। बाहरी ऊर्जा से प्रभावित होकर जीव एक स्थूल और सूक्ष्म भौतिक शरीर को स्वीकार करता है और इस भ्रामक स्थिति में वह स्पष्ट रूप से दुखों को सहन करता है, हालांकि हर कोई परम भगवान का अभिन्न अंग है। श्रीमद् भागवत छह दशमलव एक सात सारांश। जिसका मन, बुद्धि, विश्वास और शरण हमेशा कृष्ण में होती है, या दूसरे शब्दों में जो पूरी तरह से कृष्ण चेतना में है, निस्संदेह सभी गलतफहमी से मुक्त हो जाता है और पारगमन से संबंधित हर चीज में पूर्ण ज्ञान रखता है। एक कृष्ण भावना भावित व्यक्ति अच्छी तरह से समझ सकता है कि कृष्ण में द्वैत, एक साथ पहचान और व्यक्तित्व है, और ऐसे पारलौकिक ज्ञान से सुसज्जित होकर व्यक्ति मुक्ति के मार्ग पर लगातार प्रगति कर सकता है। bhagavad gita पाँच दशमलव एक सात भागवत में किसी गतिविधि के परिणाम पर चिंता का कारण द्वैत की अवधारणा में कार्य करना बताया गया है, अर्थात पूर्ण सत्य के ज्ञान के बिना। कृष्ण सर्वोच्च परम सत्य भगवान का व्यक्तित्व है। कृष्ण चेतना में कोई द्वैत नहीं है।
जो कुछ भी मौजूद है वो कृष्ण की ऊर्जा का उत्पाद है और कृष्ण सभी अच्छे हैं। इसलिए कृष्ण चेतना में गतिविधियां पूर्ण स्तर पर होती हैं, वे पारलौकिक हैं और उनका कोई भौतिक प्रभाव नहीं है। bhagavad gita पाँच दशमलव एक दो। दोहरी दुनिया में हर कोई दुनिया का मालिक बनने का झूठा प्रयास कर रहा है, जबकि पूर्ण दुनिया में भगवान पूर्ण भगवान हैं और अन्य सभी उनके पूर्ण सेवक हैं। द्वंद्व की दुनिया में हर कोई दूसरे से ईर्ष्या करता है और पदार्थ और आत्मा के दोहरे अस्तित्व के कारण मृत्यु अपरिहार्य है। शरणागत जीव के लिए भगवान ही अभय का एकमात्र आश्रय है। कोई भी व्यक्ति स्वयं को भगवान के चरण कमलों में समर्पित किए बिना भौतिक संसार में मृत्यु के क्रूर हाथों से खुद को नहीं बचा सकता है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव आठ नौ। सर्वोच्च सत्य आत्मनिर्भर, संज्ञानात्मक और सापेक्षता के भ्रम से मुक्त है। सापेक्ष जगत में ज्ञाता ज्ञात से भिन्न है, लेकिन परम सत्य में ज्ञाता और ज्ञेय दोनों एक ही चीज है। सापेक्ष जगत में ज्ञाता जीवित आत्मा या श्रेष्ठ ऊर्जा है, जबकि ज्ञात जड़ पदार्थ या अपरा ऊर्जा है। इसलिए निम्न और श्रेष्ठ ऊर्जा का द्वंद्व है, जबकि पूर्ण क्षेत्र में ज्ञाता और ज्ञेय दोनों एक ही श्रेष्ठ ऊर्जा के हैं। श्रीमद् भागवत एक दशमलव दो ग्यारह। द्वंद्व की दुनिया में यानी भौतिक दुनिया में तथाकथित अच्छाई और बुराई दोनों एक ही हैं। इसलिए इस संसार में अच्छे और बुरे, सुख और दुख के बीच अंतर करना व्यर्थ है, क्योंकि ये दोनों मानसिक मनगढ़ंत बातें, मनोधर्म हैं। चूंकि यहाँ सब कुछ दुखमय और कष्टकारी है, इसलिए कृत्रिम स्थिति उत्पन्न करके ये दिखावा करना कि ये सुख से परिपूर्ण है, केवल भ्रम है। मुक्त व्यक्ति भौतिक प्रकृति के तीन गुणों के प्रभाव से परे होने के कारण सभी परिस्थितियों में ऐसे द्वंद्वों से अप्रभावित रहता है। श्रीमद् भागवत उन्नीस दशमलव एक तीन सत्ताईस। द्वंद्व की दुनिया पदार्थ और आत्मा से बनी है, जबकि पूर्ण दुनिया भौतिक गुणों के किसी भी अंश के बिना पूर्णात्मा है। दोहरी दुनिया में हर कोई दुनिया का मालिक बनने का झूठा प्रयास कर रहा है, जबकि पूर्ण दुनिया में भगवान पूर्ण भगवान हैं और अन्य सभी उनके पूर्ण सेवक हैं। द्वंद्व की दुनिया में हर कोई दूसरे से ईर्ष्या करता है और पदार्थ और आत्मा के दोहरे अस्तित्व के कारण मृत्यु अपरिहार्य है। शरणागत जीव के लिए भगवान ही अभय का एकमात्र आश्रय है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव आठ नौ। जब तक भौतिक शरीर अस्तित्व में है, तब तक भौतिक गुणों में क्रियाएं और प्रतिक्रियाएं होती रहती हैं। सुख दुख, सर्दी गर्मी जैसे द्वंद्वों के प्रति सहनशीलता सीखनी होगी और ऐसे द्वंद्वों को सहन करके लाभ हानि की चिंता से मुक्त होना होगा। यह दिव्य स्थिति पूर्ण कृष्ण चेतना में तब प्राप्त होती है जब कोई व्यक्ति पूरी तरह से कृष्ण की सद्भावना पर निर्भर होता है।
bhagavad gita दो दशमलव चार पाँच। जिन व्यक्तियों ने पिछले जन्मों और इस जीवन में पवित्रतापूर्वक कार्य किया है और जिनके पाप कर्म पूरी तरह से नष्ट हो गए हैं, वे भ्रम के द्वंद्व से मुक्त हो जाते हैं और वे दृढ़ संकल्प के साथ मेरी सेवा में संलग्न हो जाते हैं। भगवान की पारलौकिक प्रेमपूर्ण सेवा में उद्देश्य के विचलन या द्वंद्व के बिना संलग्न होता है। इस युग में हालांकि लोग बहुत पापी हैं, केवल hare krishna महामंत्र का जाप उन्हें उनके पापों की प्रतिक्रियाओं से छुटकारा दिला सकता है। चैतन्य चरितामृत आदि लीला आठ दशमलव दो छह।